हिजाब का मुद्धा करनाटक से शुरू हुआ जो अब देश के कई राजियों तक पहुँच चुका है वही करनाटक हाई कोट के आदेश के बाद सुप्रीम कोट में भी मामले की सुनवाई हुई लेकिन इस मामले में कोई निशकर्श नहीं निकला और सुप्रीम कोट ने भी समय पर मामले की सुनवाई की बात कही है हिजाब पर विवाद सुप्रीम कोट पहुँचा कोट ने मामले में सुनवाई से किया इंकार हाई कोट में सुनवाई का दिया हवाला कोट ने कहा समय आने पर करेंगे सुनवाई लोगों से शान्ती बनाए रखने की अपील की हिजाब के मुद्दे पर राजनितिक हलचल भी बढ़ी करनाटक के हिजाब विवाद में दखल देने से सुप्रीम कोट ने इंकार कर दिया सुप्रीम कोट में शुकरवार को करनाटक हाई कोट के उस पैसले के खलाफ अपील की गई जिसमें हाई कोट ने स्कूल कॉलेज में धार्मिक कपड़े पहनने पर रोक लगा दी थी अपील में कहा गया कि इससे मुस्लिम छात्राओं के अधिकार कम हुए सुप्रीम कोट ने इस अपील पर अरजन्ट सुनवाई से इंकार कर दिया अधालत ने कहा सही वक्त आने पर वो इस मामले को देखेंगी अधालत ने कहा सही वक्त आने पर वो इस मामले को देखेंगी में अलग-अलग प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है मदपृदेश में नेताओं की अलग-अलग बयान बाजी इससे धार्मिक मुद्दा बना रही है कॉंग्रस इस मामले में बीजेपी को लगातार घेर रही है कॉंग्रस नेताओं का कहना है हिजाब पहनने की परंपरा आज की नहीं इसे वर्षों से इस्तमाल किया जा रहा है लेकिन अब बीजेपी इस मामले में राजनीती कर रही है कॉंग्रस नेताओं का कहना है हिजाब से आज तक कोई परिशानी नहीं हुई तो अब इसको मुद्धा क्यों बनाया जा रहा है पहले मेरा उंसस हवाल है कि वो मुझे स्कूलों की दुखदशा बताएं कि स्कूलों में आज की तारिख में जिन स्कूलों में फर्नीचर नहीं है जिन स्कूलों में बेटने की व्यस्तर नहीं है हुआने टो कि झाकर तब है जाब के उपर उंगली उठाएं हिजाब सतर सालों से श्कूलों में नड़कियां पहन कर जा रही है एक भी उधारन कहीं से लाके दें पूरे हिंदुस्तान का कि एक भी उधारन कहीं से गलत मिलता होगा जिसमें हिजाब पहनने की वज़ा से कहीं इस इंस्टिट्यूट का कोई एटमास्फियर, कोई माहूल खराग हुआ हो, एकाद लाकर दें, उसके बाद उंगली उठाएं, माननिए ये देश समझीधान से चलेगा, जो बाबा साब अम इधर, हिजाब पर छड़ी जंग के विरूत में भोपाल में मुस्लिम समाज की महिलाओं ने हिजाब पहन कर ही फुटबॉल और क्रिकेट भी खेला, और ये बताने की कोशिश की, कि इस देश में सभी को अपने मौलेक अधिकारों की आजादी है इधर भुपाल के एक और वाइरल वीडियो ने मामले को हवा दे दी, भुपाल के सड़कों पर हिजाब पहने हुई मुस्लिम समाज की महिलाओं बाइक पर स्टंड करती दिखाई दी, एक ही बाइक पर चार से पांच महिलाओं बैठी नजर आई ना ही किसी ने हेलमेट पहना हुआ था और ना ही किसी ने निये मौका कोई पालन किया इन महिलाओं के वाइरल वीडियो पर प्रदेश के ग्रह मंद्री डॉक्टर नरुतम मिशा ने भी अपनी प्रतिकरिया दी, साथ ही ये भी कहा कि फिलाल सरकार के पास अरे हिजाब पर प्रति बंद को लेकर कोई प्रस्ताव नहीं, उन्होंने सभी से शांती बनाय रखने की अपील की कोई भी विवाद नहीं है और ऐसा कोई भी प्रस्ताव मद्री प्रदेश सरकार के पास विचारा धीन नहीं है इसलिए कोई भ्रमकी इस्थिति न रहे और जहां पर वो विवाद है वहाँ भी मामला न्यायलम में लंबित है हाइग जब भी कभी इस तरह की विशया आते हैं जो समेदल सील होते हैं उस समय सोछल मीडिया पर इस तरह की कई चीजें माइरल पूरे लगती अब यह तो प्रमाणिक नहीं होता है वो आज का है कल का है परसो का है या कव का है लेकिन मेरी सभी से प्रातना है जब सम्मेदन सील कोई विशे आए तो सोचल वीडिया पर मर्याना का पालम करना चाहिए और समाज की सभी वर्गों और हितों का ध्यान लगता है तो कांगरे सिर्थ सभावी कुरूप से इस तरह के विशेओं को जिन्दा रखना चाहिए तो उसमेदन सील विशे तो उसको अलाजनी भी नखी है फिलहाल हिजाब मामले में पूरा मामला कोर्ट में विचारा दीन ऐसे में ये मुद्दा अब राचनी तक रंग भी ले चुका है स्कूल और कॉलेजिस में वर्षों से मुस्लिम महिलाय हिजाब पहन कर जा रही है लेकिन अब ये एक बड़ मुद्दा बन चुका है थाए लेकिन अब बन चुका है